Hello everybody, physics by Kapoor sir में आपका स्वागत है। और आज हम कर रहे हैं numericals of class twelfth CBSE physics of chapter number 6। तो यहाँ पर हमारे को एक करंट कैरिंग वायर दे रखी है जिसमें कितना करंट फ्लो कर रहा है आई, और इससे ए डिस्टेंस पे, ये डिस्टेंस कितनी है ए, ए डिस्टेंस के बाद में आपके पास में एक स्क्वायर है और ये जो स्क्वायर है इसकी लेंथ कितनी दे रखी है एल, और विड्थ भी कितनी होगी, जब ये स्क्वायर है तो लंबाई चौड़ाई बराबर होगी एल, ठीक है। और इस करंट कैरिंग वायर की वजह से एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, वो मैग्नेटिक फील्ड किस में से पास होगा, इस स्क्वायर में से पास होगा, और उस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से फ्लक्स होगा, फ्लक्स की वैल्यू हमें डिटरमाइन करनी है। मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है, इसे हम दिखाते हैं फाई बी से दिखाते हैं। Phi B is equal to होता है vector B dot vector A. लेकिन ध्यान रहे ये फॉर्मूला तब लगता है जबकि magnetic field and area vector दोनों क्या होते हैं, कांस्टेंट होते हैं। लेकिन यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट नहीं है क्योंकि पास में मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा होगा, किसी करंट कैरिंग वायर के जो नज़दीक के एरिया है उसमें से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स ज़्यादा होगा या मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा होगा। जैसे जैसे हम इस वायर से डिस्टेंस पे जाते चले जाएंगे वैसे वैसे मैग्नेटिक फील्ड बी की वैल्यू चेंज होती चली जाएगी। तो जहाँ पर वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड होता है तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, फ्लक्स निकालने के लिए, फाई बी निकालने के लिए हम डी फाई बी निकालते हैं, छोटा सा मैग्नेटिक फ्लक्स निकालते हैं और उसका क्या कर देते हैं, इंटीग्रेशन। तो अब हम यही करने जा रहे हैं। छोटा सा मैग्नेटिक फ्लक्स निकालने के लिए हम एक छोटी सी स्ट्रिप ले लेते हैं, यहाँ पे छोटी सी पट्टी ले लेते हैं, और इस स्ट्रिप में से, इस पट्टी में से पास होने वाला हम मैग्नेटिक फ्लक्स देखेंगे कितना होगा, और फिर टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स के लिए हम क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन। तो यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है पट्टी तक की वो कितनी है, एक्स, और जो ये जो स्ट्रिप है, पट्टी है, इसकी जो विड्थ है वो कितनी है, डी एक्स। डी एक्स का मतलब, डी लगाने का मतलब है छोटी सी विड्थ, एक्स का मतलब तो हो गई डिस्टेंस, और डी एक्स का मतलब छोटी सी डिस्टेंस डी एक्स और आगे हम चले गए, तो यहाँ से यहाँ तक की ये कितनी है, डी एक्स है, ठीक है। तो एरिया कितना हो जाएगा स्ट्रिप का area, area of strip, area क्या होता है, लेंथ इंटू विड्थ। लेंथ कितनी है यहाँ से यहाँ तक की एल, विड्थ कितनी है डी एक्स, यानी एल इंटू डी एक्स। तो ये छोटा सा एरिया है और छोटे से एरिया को हम दिखाएंगे डी ए से। तो छोटा सा मैग्नेटिक फ्लक्स कितना होगा, D phi B, D phi B की वैल्यू कितनी होगी, vector B dot vector D A, जहां बी क्या है, magnetic field due to this current carrying wire, अब हम मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू अभी हम देख लेंगे, पहले हम उसकी डायरेक्शन देखते हैं, क्योंकि करंट कैरिंग वायर इधर से इधर करंट जा रहा है तो राइट हैंड थंब रूल से देखेंगे तो जिधर करंट जा रहा है उधर हम अपने थंब रख लेंगे। फिंगर की जो डायरेक्शन होगी यानी कि perpendicular to this paper, paper के परपेंडिकुलर नीचे की तरफ, वो डायरेक्शन किसकी होगी, हमारी मैग्नेटिक फील्ड की होगी। और इसी डायरेक्शन में हमारा एरिया वेक्टर होगा, perpendicular to the paper and downward. तो एरिया वेक्टर जो होता है हमेशा एरिया के परपेंडिकुलर होता है, इसलिए इसकी वैल्यू आ जाएगी B D A cos zero, because magnetic field and area vector both are in same direction. Same direction में तो कॉस जीरो, कॉस जीरो की वैल्यू कितनी हो गई वन, यानी कि हो गया मैग्नेटिक फ्लक्स हो गया डी फाइव बी की वैल्यू होगी बी डी ए, और डी ए की वैल्यू हमने अभी अभी देखी थी एल डी एक्स, यानी कि बी एल डी एक्स, ये छोटा सा मैग्नेटिक फ्लक्स हो गया। अब बी की वैल्यू हम देखते हैं, इनफाइनाइट लेंथ की अगर करंट कैरिंग वायर होती है तो उसकी वजह से फॉर्मूला हमें पहले से पता होता है म्यू नोट आई और अपॉन टू पाई आर. आर की जगह यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है एक्स। तो ये मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला हमें पहले से पता है, तो ये फॉर्मूला हम यहाँ रख देंगे तो ये आ जाएगा म्यू नोट आई और upon two pi x, two pi x, ठीक है, इंटू एल डी एक्स। ये छोटा सा magnetic flux D phi B आ गया। अगर हमें टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स निकालना है फाई बी, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसके इंटीग्रेशन। जब हम इंटीग्रेशन करेंगे तो जो जो चीज़ें कांस्टेंट होती हैं इंटीग्रेशन के साइन में से क्या आ जाएंगी बाहर। जैसे कि यहाँ पे mu naught upon two pi पूरा कांस्टेंट है, आई भी कांस्टेंट है, एल भी कांस्टेंट है, बचेगा क्या है यहाँ पे one upon x. One upon x का इंटीग्रेशन आपको पता है कितना होता है, लॉग एक्स होता है। वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन लॉग एक्स, तो यहाँ पे हो जाएगा म्यू नोट आई और अपॉन टू पाई, फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, लॉग एक्स। और लॉग भी कौन सा होता है, नेचुरल लॉग होता है, यानी ई बेस पे होता है, तो लॉग एक्स हो जाएगा। अब इसकी लिमिट आएंगी, तो यहाँ आपको लिमिट पता होनी चाहिए कि कहाँ से कहाँ तक है। देखो आप इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक कर रहे हो, मैग्नेटिक फील्ड कहाँ से कहाँ तक इस पूरे, अ, स्क्वायर में पास हो रहा है, ए डिस्टेंस से लेकर एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक चेंज हो रही है, ए डिस्टेंस से लेकर ए प्लस एल तक। जो नियरेस्ट साइड है, जैसे ये वाली जो साइड है, इसकी डिस्टेंस कितनी है इस वायर से ए, जो फारदेस्ट साइड है उसकी डिस्टेंस कितनी है ए प्लस एल। तो यहाँ जहाँ पर भी हमने इंटीग्रेशन लिखा है वहाँ पे इंटीग्रेशन की लिमिट लिखेंगे ए से लेकर ए प्लस एल तक, ए से लेकर ए प्लस एल तक। तो यहाँ आ जाएगी A to A plus L. पहले क्या आती है अपर लिमिट, फिर क्या आती है लोअर लिमिट। तो लॉग ई बेस पे जब हम रखेंगे तो ये आ जाएगा mu naught I L upon two pi. पहले हम अपर लिमिट रखेंगे एक्स के प्लेस पे ए प्लस एल रखेंगे तो लॉग ई बेस पे ए प्लस एल आ जाएगा। फिर हम माइनस करते हैं, जब भी इंटीग्रेशन होता है लोअर लिमिट रखते हैं तो माइनस करते हैं, और लॉग ई बेस पे हम एक्स के प्लेस पे क्या रख देंगे ए, तो ये हमारे पास में आ गया। तो जब हम लॉग माइनस में होता है तो वो डिवाइड में आ जाता है, तो इसका फाइनल जो आंसर आएगा वो मैं यहाँ लिख रहा हूँ, फाइनल आंसर आ जाएगा mu naught I L upon two pi log E base पे ए प्लस एल और अपॉन एल। तो this is magnetic flux that is passing through this square of side L. उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.